अब लोग इंबामेंट मे अपना जो टॉपिक देख रहे थे उसमें आके दिखेंगे हम देख रहे थे जो कोब संभीलन वे तो अब हम दिखेंगे जो लसकी में कोप 24 दें कि को टुप 24 जो था कॉंफेरंस ओफ पार्टीज वह 2018 में हुआ था दीके 2 से 14 सितंबर 2018 के दोरान पॉलेंड के केटोवाइस शहर में कहां हुआ इंपॉर्टेंट होता है तो पॉलेंड के केटोवाइस शहर में युनाइट नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन और टाइमेट चेंज कॉन्फरेंस ऑफ पार्टीज कोप 24 शिखर सम्मेलन आयोजित क के बाद हुए थे तो यह संख्या है 24-25 मतलब कौन से सम्मेलन है तो पॉलेंड के केटोवाइस में हुआता था 2018 में क्योटोव प्रोटकॉल में शामक सदस्यों का सम्मेलन CMP14 भी कोप 24 के साथ सथ केटोवाइस में याजित किया गया अब देखें जो क्योटोव प्रोटकॉल हुआ था उसके बाद जो सम्मेलन हुए वह सी एंपी कहला है तो उच अगदा नंबर का था तो देखें सिमलर नंबर है तो याद रेखें CMP14 कोप 24 यह भी केटोवाइस में हुआ था ठीक है पॉलेंड में इस शिखर सम्मेलन में 2015 में के का पैस समझा हुआ था कि व्यवहार क्रियानवें पर विस्त्रित विचार विमश किया गया अब यह वस जो इंपॉर्टन चीजी होती है वह देखते हैं कि सम्मेलन में कुछ इंपॉर्टन हुआ था कि 2015 में जो पैरेस सम्झा हुआ था उसके क्रियानवें पर विचार विमश किया गया जलवायू परिवर्टर शिकर सम्मिलन में लिएगा प्रमुक निर्ण है इसमें कौन से इंपॉर्टेट निर्ण लिएगा इस शिकर सम्मिलन में पैरेश समझाते कि क्रियानवर पर विस्तृत नियामा वली रूल बुक का मसौधा तयार किया गया तो इसमें क्या है जो पैरेश समझाता हुआ था 2015 में उसकी क्रियानवर पर एक नियामा वली बनाएगी मतलब क्या नियम होंगे ठीक है तो रूल बुक बनाएकर इंपॉर्टेंट है शिकर सम्मिलन में शामत 200 देशों के प्रतीदियों ने इस नियमों पर सहमती व्यक्त की ठीक है तो जो भी 200 देश इसमें सामिल गुए थे उनने इस पर सहमती व्यक्ती ये नियम वर्ष 2020 से पै विकासील देशों को जलवायू परिवर्तन की चुनौतियों का सामना करने के लिए वित्की उपलब्दा में पार्दिशिता बनाए रखेंगे विकासील देशों के पास पैसा कम होता है तो विक्सित देश डेवलपिक कंट्रियों उन्होंने पहले डेवलमेंट कर लिया प प्रतिवाद सौ बिलियन डॉलर प्रदान करेंगे तो ठीक है जो विक्सित देश विकासील देशों को एक ग्रीन क्लाइमेट फंड डेस के वारे में आपको पुराने वीडियो में पढ़ा चुकी हूँ उसके थायत प्रतिवाद सौ बिलियन डॉलर देंगे इस नियमों मे अनुकूलन उपाई यह क्या है भी डिटेल बताऊंगी कैसे इन चीजों को करेंगे साथ यह राश्टिकार परियोज्ना के बारे में अधिक प्रतान करेंगे घृंगे में इन नियमों से क्या होगा जिसमें शामिलदेश हैं तो मतलब एक को एकांटिंग करना कि कितना ग्र कांटिंग कैसे करें इसमें स्पस्ता प्रदान करेंगे तो मिलग क्या क्या है इन्यमो में शिक्षर संविलर में शामल देशों ने इस भी घर्ण के समान रूप से गर्णा के तरीक पर सहमती व्यक्त किया है सब लोग सेम गढ़ना करेंगे तो फिर हमें सही चीज़ पता चलेगी तो मतलब जो भी इसमें शामिल देश है वह ग्रीन हाउस सर्जन के समान रूप से गढ़ना के तरीके पर सहमक्ति व्यक्त करी इसमें जिसके ताहत यदि अलविक्सिक देशों को लगता है कि मृधायत मानकों को पूरा नहीं कर सकते तो वे संबन में अपनी चमता के अनुरूप योजना पेश कर सकते हैं अब देखे जो लीस डवलपमेंट कंट्री जो बहुत ही गरीब कंट्री है अगर वो माली जी ये मानकों को पूरा नहीं कर पा रही है तो जितनी उनकी चमता है उसके अनुरूप वो योजना पेश करेंगे इस शिखर सम्मीलन में शामिल देशों ने वस 2023 में जलवायू परिवर्तन की प्रभावशीलता का आकलन करने एवन प्राधुगी की विकास और प्रगति की निगरानी और रिपोर्ट करने के तरीके पर सहमती विक्ति अब देखी क्या होता है लेकिन वो देना भी नहीं चाहते हैं तो इस शिखर सम्मीलन में देशों ने कहा है 2030 में जलवायू कारवाई की प्रभावशीलता मतलब जलवायू कारवाई की जारे उसकी क्या प्रभावशीलता इसका ठेकनोलोजी को डेवलप करने और उसका ट्रांस्फर करने अब इससे हमें कहें कर संथे व्यक्ति शमस्या की निदान के लिए आवशक शी गृताफ typical संथियए तो उसके लिए मतलब जल्दी हमें काम करना उस पर यह बल नहीं दे रहे हैं अब देखेंगे कोप 24 में याद रखी केटोवाइस पॉलेंड में हुआ था अब Conference of Parties का 25 सत्र ठीक है कोप का 24 समिलन दिसंबर 2019 में स्पेन की राजधानी मैडरेट में संपन कोप 26 अब तक का सबसे लंबी हवदी तक चला जरवाईयू परिवर्टन शिकर समिलन था तो कोप 25 जो था 2019 में हुआ था स्पेन की जो राजधारी मैडरेट में ठीक है 25 मैडरेट स्पेन में हुआ था और सबसे लंबा चला था यह पैरेस समझाते के पक्षकारों की बैठक की रूप में सेवारत दलों की सम्मिलन का दूसरा सत्थ CMA2 भी था तो अब देखे जो पैरेस समझाता हुआ था उसके बाद की जो उस पे बैठके होई उसका यह दूसरा था CMA2 था अलग अलग नाम है दूसरा सम्मिलन था पहले यह सम्मिलन चिली में होना इर्धार था लेकिन चिली ने देश के बढ़ते विरोध परदर्शनों के चलते इ हुआ लगा लेकिन चलते लिएर्धशन चली नहीं इस शिकहर समयलन में सेव्कतरास पर्यावन कारीकरमा की अम्शन गैप रिपोर्ट के साथी गलोबल कार्वन प्रोजेक्ट की रिपोर्ट भी जारे की गया रिफुट्वर्ट हैं पर्यावन कारीकरम की अवे प्रमुग बिंदो इसमें क्या क्या हुआ तो 2015 में जो पैरिस जलवायू समझोते हुए थे तो उसमें क्या है उन लक्ष्य के रिगुरू प्रत्वी पर वैश्विक तापन के लिए उत्तरदाई है ग्रीन हाउस गैस गैस उनकी कटाउती के लिए बहुत जरूरी है कि उने हाल उन पर उस पर काम किया जाए उनमें कटाउती की जाए वार्ताकार सबसे महत्पूर विवाद असपत मुद्दो में कारवन बाजारों के वी नियमन हितु समझोते पर पहुझने वे पल रहे अब एक विवाद असपत जो मुद्दा है यहां पर आ कि कारवन बाजार जो होता है अमेरिका ने विरोध किया तो जो टेंपरिचर बढ़ रहा है उसकी कारण जो हानी हो रही है उस अबसे आदा देखिए इनी कंट्रीज को हो रही है उनको ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो तामान कारण होने वाली हानी के लिए उत्तरदाई संबंधी मद्दों पर संबंधित कई जटल मुद्दों को अनुत्रित छोड़ दिया गया तो मतलब कुछ अच्छा सा इसमें रिजल्ट नहीं निकला देखिए अब कोप 26 ग्लाजगो में ठीक है ग्लाजगो क्लाइमेट पैक्ट हुआ था कोप 26 में यह याद रखिए जलवायू परिवर्टन पर स्युक्त राज फ्रेंवर्क युनाइटे नेशन फ्रेंवर्क कन्वेंशन और क्लाइमेट चेंज यूएन फ्रिपिल सी के अंतरगर शीष निकाय कॉंफरेंस ऑफ पार्टी के 26 सत्रिक आयो जान 31 अक्ट्यूबर से 12 नम्बर 2021 था कि यूनाइटेट किंग्नम के ग्लाजग में हुआ यह याद रखें ठीके 2021 में कोप 26 यूनाइट ट्रिपिल सी का 26 वा ठीक है सम्मेलन यूके के ग्लाजगो में हुआ इसमें प्रमुक बिंदू क्या है कॉंफरेंस ऑफ पार्टी के इस सत्र में ग्लाजगो क्लाइमेट पैक्ट नामक समझाथा अपनाए गया तो द नियम है जो प्रक्रियां है उनको अंतिप रूप देना था इसका काम इसमें से अधिकाश नियमों को बस दोजाठा तक अंतिरूम दे दिया था लेकिन कुछ प्रावधान जैसे कि नए कार्वन बाजारों के निर्माट से सम्म्मदित अंसुल्जे रह गया थे ठीकि मैंने ग्लाजगू शिखर शम्मेलन ने विश्च के देशों से आग्रे किया कि वर्ष दोजार बाइस में मिस्र में आयो जिटको ट्रेडी सेविन तक वे अपने वर्ष दोजार तीस के लक्ष को और सशाथ बनाने पर विचार करें तो इस जो गलाजगू शिखर सम्मेलन हुआ उसमें क्या है देशों से बोला गया कि 2022 में जो मिस्र में कुप 27 होना है उस तक होने तक 2030 की जुनके लक्ष है उसको और मजबूत बनाने पर विचार करें शिखर सम्मेलन में ग्लोबल वामिंग को 1.5 डिग्री से अधिक नहीं होने देने का लक्ष रखा गया और लगभग की बतलब टेंपरेचर है वह 1.5 डिग्री से ज्यादा नहीं बढ़ना चाहिए ठीक है लगभग 140 देशों ने अपने सर्जन को शुन शुद्ध शुन ने नेट जीरो तक लाने तक ले आएंगे किस डेट तक तो यह हुआ आगे का हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे इंपॉर्टन चीज़े थेंक यू